सर, कल के एपिसोड में एक सवाल आया था जब हम बात कर रहे थे कि law of attraction को कैसे स्कैम है या सच में एक साइंस है, तो आपने एक शब्द बोला था कि आपको अपनी पात्रता पर ध्यान देना है। लेकिन जो भी हम पॉडकास्ट देखते हैं या वीडियोस देखते हैं, हर कोई यही बात कर रहा है कि क्या आप उस काम के लिए Deserve करते हैं। लेकिन सवाल मेरा ये है कि इस डिजर्विंग का हम पता कैसे लगाएं?
ये बहुत I mean interesting सवाल है कि क्या किसी चीज़ के लिए मैं Deserve करता हूँ या नहीं करता हूँ। सबसे पहली बात है कि जब हम Deserve word को लेते हैं और law of attraction के लिए डिजर्वेंस की बात करते हैं तो हम सिर्फ तीन चीज़ों को देखेंगे। हमारी इंटरनल इमेजेस क्या हैं, इंटरनल साउंड्स क्या हैं और हमारी फीलिंग क्या है किसी चीज़ के लिए। फॉर एग्जांपल डिजर्वेंस इस चीज़ पर डिपेंड करेगी। मैं एक आपको एग्जांपल समझाता हूँ तो एग्जांपल से सभी लोग समझ जाएंगे। मैं एक बार एक बिजनेस वुमेन के साथ काम कर रहा था। उन्होंने कहा कि साहब मैं अपने गोल्स को बढ़ाना चाहती हूँ और मेरे जो गोल सेटिंग करवाने वाला था मेरा ट्रेनर, उसने मुझे तीन करोड़ रुपए पर मंथ पर मेरा गोल सेटिंग कराई है। तो मैंने कहा कि अभी आप कितना कर पा रही हो? तो उन्होंने कहा फिफ्टी लाख। तो मैंने कहा फिफ्टी लाख से तीन करोड़ वो आपको कराना चाहता है। उन्होंने कहा यस सर। तो मैंने उनसे एक सवाल पूछा कि जैसे ही आप तीन करोड़ के लिए कर रही हैं, इस इस इमेज को देख करके तीन करोड़ की कोई इमेज बनेगी आपकी कि आपको क्या उस इमेज के साथ आप रिलेट कर पा रही हैं? तो उन्होंने कहा कि थोड़ा बहुत कर रही हूँ। तो इसका मतलब यह है कि वो विजुअली जो अंदर अपनी उसकी बात आई है कि वो थोड़ा बहुत रिलेट कर रहे हैं, लेकिन अगले सेंटेंस में वो पूरी तरह से हिल गई। मैंने कहा कि आप पचास लाख पर आप कंफर्टेबल हैं, क्योंकि ये आपके पास रेफरेंस है कि मैं पचास लाख तो कमाई कर ही रही हूँ अपना टर्नओवर। तो उसने कहा हाँ सर पचास लाख पर तो मैं ओके हूँ, मतलब मैं कर रही हूँ। मैंने उनसे कहा कि अब आराम से बैठो और पहले पाँच छः मिनट तक मैंने उनकी सांस पर ध्यान दिलवाया, जो जो सभी को आपको कर लेना चाहिए। और मैंने कहा आप शांत हो जाओ और अब आप इमेजिन करो कि आप पचास लाख कर रही हैं तो आप आपकी फीलिंग क्या है। उन्होंने कहा कंफर्टेबल फीलिंग है। मैंने कहा कंफर्टेबल फीलिंग है तो अब आप इमेजिन करो कि अब आपके लिए तीन लाख करना ज़रूरी है, क्योंकि तीन लाख का आपका गोल है। Now you have to do three crore three crore not fifth three lakh. तो पचास लाख आप कर रही हो, तीन करोड़ पर आप जाना चाहती हो, एक गैप है। अब तीन करोड़ के लिए जो आपकी फीलिंग है वो क्या है? आप यकीन नहीं करेंगे, उन्होंने कहा कि सर मेरे पेट में अचानक ऐसा लग रहा है कि पैल्पिटेशन आ रहा है, मेरा हार्ट भी अब कंफर्टेबल नहीं है, इवन मेरी ब्रीदिंग भी कंफर्टेबल नहीं है। इसका मतलब यह है कि वह पल यह शो कर रहा है कि ये वुमन तीन करोड़ के लिए अपने आ, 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 इनका जो टर्नओवर है उसके लिए ये कंफर्टेबल नहीं है। इसका मतलब ये है कि उसकी सेल्फ इमेज ये कह रही है कि मैं पचास लाख तो ओके हूँ, लेकिन तीन करोड़ पर ओके नहीं हूँ। इसका मतलब यह है कि law of attraction पर ये पूरी तरह से फिट नहीं बैठेगा। हाँ, हालांकि वो ये कहती रहेगी कि I am earning और I am reaching three crore, I am reaching three crore, but every time she is saying it, every time एक कॉन्शियस ऑब्जेक्शन आ रहा है कि मुझे दर्द भी हो रहा है, यानी कि बॉडी ने मना कर दिया।
बॉडी से राइट राइट
So your body gives you the permission और नो परमिशन, यह डिजर्वेंस है। इसमें एक चीज़ और भी मैं बताऊंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमेशा आप अपने चीज़ों को देखिएगा। कई बार लोग कहते हैं कि मेरे लिए बहुत परेशानी है, तो उनके हाथ यहाँ जाते हैं। इसका मतलब है वो इस, उस इशू को ऐसा पाते हैं कि उसके में फंसे हुए हैं। कई बार लोग कहते हैं I am in a big problem, तो याद रखिएगा इस सिचुएशन में वो आदमी इस प्रॉब्लम को रिजोल्व करने लायक नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी फंसा हुआ है।
राइट।
दूसरा, कुछ लोग कहेंगे I am facing a big problem, यहाँ पर हम उसको कौंसल कर देते हैं कि अब इसे थोड़ा सा दूर सरकाइए, लेकिन अभी भी आप टेंशन में हैं। लेकिन कई बार आप लोग कहेंगे आई यार I can do it, it's it's a very easy problem, तो वो नीचे की तरफ दिखाई दे रहे हैं और दूर कर रहे हैं। तो मैं ये मानता हूँ ये Deserve कर रहा है एक बेहतर डिसीजन लेने के लिए। आपकी सेल्फ इमेज तय करती है कि आप कितना Deserve करते हैं। और सेल्फ इमेज के अंदर जो है तीन चार पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है कि आपकी सेल्फ इमेज की क्वालिटी क्या है, आपके बिलीफ सिस्टम कितने स्ट्रांग है अपने लिए, रेफरेंस के पास्ट के रेफरेंस कितने बढ़िया, आपके पास रेफरेंस कैसे हैं, आपकी अपब्रिंगिंग कैसी है, और आपको ये कितना पता है कि आप क्या-क्या चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिसको हम वैल्यूज़ कहते हैं। माइंड बेसिकली इन्हीं तीन चीज़ों से चलता है। तो इस तरह से आप अपनी डिजर्वेंस को देख सकते हैं, whether I deserve it और नॉट। इसीलिए कहा जाता है कि लोग कारों की तो प्लान कर लेते हैं ना आम आदमी, लेकिन वो कभी ये नहीं कहता कि मेरे पास जेट भी आएगा, इक्का दुक्का कहता है और आ भी जाता है।
राइट
लेकिन वो कार सभी बना लेते हैं अपनी गोल सेटिंग में कि कार तो आएगी आएगी।
जी जी। और सर आपने अपने उत्तर में ये बताया कि बॉडी परमिशन देती है कि हम उस पर्टिकुलर गोल के लिए कितने कंफर्टेबल हैं। क्या हम इसको ऐसे रिफ्रेश कर सकते हैं कि काइंड ऑफ यही एक गट फीलिंग है जो हमें आती है कि काइंड ऑफ मैं इस मुझे ये काम करना चाहिए या फिर मुझे यहाँ पर रुक जाना चाहिए?
हाँ, इसको गट फीलिंग भी, गट फीलिंग बेसिकली थोड़ा सा हल्का सा अलग होती है, लेकिन इसको गट फीलिंग नहीं कहेंगे, ये हार्ट एग्रीमेंट है।
ओके।
आपका हार्ट बेसिकली हर एक इंफॉर्मेशन की एक इमोशन को लेकर चलता है और वो आपको परमिट करवाता है। जैसे ही आपने कहा कि मुझे तीन करोड़ रुपए चाहिए, या आप कहते हैं जी मुझे तो इतना पैसा चाहिए, तो ये इंफॉर्मेशन इमीडिएटली वेगस नर्व के द्वारा हमारे हार्ट को जाती है और रेस्ट ऑफ द बॉडी को जाती है। तो हार्ट और बॉडी बेसिकली एक ही मान सकते हैं। तो बॉडी की इंफॉर्मेशन, हार्ट की इंफॉर्मेशन मिलकर हमें बताती है ये पॉसिबल है या नहीं है। ऐसे में जो गट फीलिंग है वो इंस्टिंक्ट देती है।
ओके।
इंस्टिंक्ट का मतलब है कि अगर ये करना तो कैसे करना, अभी इसे छोड़ दो, राइट, ठीक है ना।
राइट।
वो तो उसने तो कह दिया कि ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन आपका गोल है कि ये पॉसिबल करना है, तो गट आपकी हेल्प करने को तैयार है अब, क्योंकि आप यहाँ कह रहे हैं ये तो मुझे, मुझे करना ही करना है। तो अब आपके पास गट आपका फ्रेंड बन जाता है। वो कहता है एक काम करो, फिर ऐसे कर लेते हैं, फला को फ़ोन मिलाते हैं, फला से बात कर लेते हैं, यार एक काम कर लेते हैं, ये काम कर लेते हैं। तो गट आपको एक इंस्टिंक्ट दे रहा है, इसलिए गट का तो इससे भी बड़ा रोल है।
ओके, तो हम ये कह सकते हैं कि हमें अपने गट, हार्ट और बॉडी की जो आपने परमिशन बताई है, इन सब चीज़ों पे काम करेंगे तो ही law of attraction के अच्छे ज़्यादा बेहतर रिजल्ट हम पा सकते हैं,
बेहतर नहीं, रिजल्ट तभी आएंगे।
तभी आएंगे।
आप ये समझिए कार है, आप ये कहते हैं कि जी कार की स्पीड हमने मैक्सिमम 100 किलोमीटर पर आवर की कर दी है, ये चार पहिए से चलती है, और आज आप कह रहे हैं सर उसमें एक पहिया नहीं है, तीन पहिए हैं, तो 75 की तो स्पीड आनी चाहिए, वो नहीं आएगी।
ओके, राइट
यहाँ एनालॉग नहीं है, यहाँ डिजिटल है। यानी कि आपका हेड ब्रेन भी इमेजेस को बनाए कि आपको क्या चाहिए, उन इमेजेस में बड़े अच्छे विजुअल बने जिसको आप न्यूरोप्लास्टिसिटी या न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग से बनाएं, ताकि आपका रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम, जिसको मैं बार-बार चिल्लाता हूँ, वो फंक्शन में आए। आपकी वेगस नर्व एकदम से उन न्यूरोपेप्टाइड को ट्रांसफ़र करे करंट के साथ के माइंड की ये पिक्चर है, और आपका हार्ट उनके साथ जुड़ जाए। तो आपके हार्ट की एग्रीमेंट बेहद ज़रूरी है। लोगों ने हार्ट के एग्रीमेंट तो लिया नहीं,
राइट,
हार्ट में तो आपकी इमोशन वही चल रही है कि रंजिश भरी पड़ी है, डर भरा पड़ा है, फोबिया भरा पड़ा है।
ईर्ष्या है,
और उसके बाद फिर आप, आपके, आपके जो गट में है, आप गट को, गट के ऊपर हाथ रखकर कई बार कहिए कि मुझे क्या करना है ऐसे में। हार्ट से, हार्ट तो आपको परमिशन दे नहीं दे रहा, लेकिन गट आपको इंस्टिंक्ट दे देगा कि ये करके देखो। इसलिए कई बार हमें, आप देखेंगे ना, गट को, कई बार आप चीज़ों को देखेंगे, जब किसी के यहाँ पर डेथ हो जाती है, कुछ लोग अपना माथा पीटते हैं, कुछ लोग अपने हाथ, हार्ट को पीटते हैं, और अधिकांश आप देखेंगे उसके पेट को पीटा जाता है।
राइट, डेफिनेटली।
पेट को इसलिए पीटा जाता है, ये टेक्निकल था, ताकि जब हम देख कर पीटते हैं कि भाई ये डेथ हुई तो पेट को पीटो, वो इसलिए पीटा जाता है तो कि यहाँ की जो इमोशन है ये आपकी इंस्टिंक्ट को मार देंगी, कंप्लीट इंस्टिंक्ट ही मर जाएगी, और इंस्टिंक्ट मर गए तो आप ज़ॉम्बी की तरह काम कर रहे हैं। या ये बहुत टेक्निकल था हमारी अपनी कल्चर्स में सब चीज़ों को,
तो काइंड ऑफ आपके जो इमोशंस हैं वो आप जो उस समय ट्रॉमा के जो इमोशन है वो बॉडी रिलीज कर दे, कथार्स, राइट,
वो रुक ना जाए। यस, कथारसिस है, इसको हम कथारसिस कहते हैं कि वो वेंटअप हो जाए। और इसीलिए जो टैपिंग है हमारी, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर law of attraction आप करना चाहते हैं तो आप अपनी बॉडी की टैपिंग करवाइए, यानी कि मसल्स को, आई मीन मसाज के साथ टैपिंग करवाइए। हो सकता है कि बचपन में आपकी मसाज ना हुई हो, या फिर मसाज हुई हो लेकिन उसके बाद आप बहुत सारे ट्रॉमा से गुजरे हो, तो आपकी बॉडी की जो एंग्जाइटी है वो बॉडी में जा चुकी है। Your body is full of anxiety. अब खुद बॉडी की अगर एंग्जाइटी बढ़ चुकी है और वो आपकी खूबसूरत आने वाली इमोशंस को पकड़ ही नहीं रही, तो क्या माइंड कर लेगा? माइंड ने तो पिक्चर बना ली कि मुझे तो कल मैं तो अट्रैक्ट कर रहा हूं कि मेरे पास I mean white house आ जाए, लेकिन जब आपकी बॉडी उसको एग्री नहीं कर रही, ना ही बॉडी के पास सेंसेशन है, ना बॉडी के पास कोई इमोशन है, ना बॉडी के पास कोई I mean किसी तरह की संवेदना है, तो जब वहाँ पर वेद I mean संवेदना ही नहीं है तो आप क्या करेंगे?
कुछ भी नहीं। राइट, करेक्ट। तो अगर हम ये कहें कि जब law of attraction को हम अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारे पास बॉडी का एग्रीमेंट होना चाहिए, हार्ट का एग्रीमेंट होना चाहिए, प्लस गट का एग्रीमेंट होना ज़रूरी है।
हम्म।
लेकिन आजकल जब हम देखते हैं जो अफर्मेशन लोग बोल रहे हैं वो तो directly I am becoming becoming rich, I am becoming healthy, वो तो डायरेक्ट बोल रहे हैं। इससे पहले वो इसमें से किसी भी चीज़ के ऊपर नहीं आ रहे, वो इस चीज़ को अनदेखा कर रहे हैं। तो ये काइंड ऑफ हम ये कह सकते हैं कि हमें गलत बताया जा रहा है या बताने वाला ही खुद भूल चुका है कि हमें इस पर भी ध्यान देना है।
बेसिकली जो बता रहा है, with due respect to everyone, उसने भी कुछ ज़्यादा किताबें नहीं पढ़ी, नहीं उसने कभी कोई उसका सेल्फ का एक्सपीरियंस है। जीवन में याद रखिएगा, जब भी आप किसी को गाइड करें, मेरे मेंटोर ने मुझे कहा था कि जब तक तुम गाइड नहीं करोगे किसी चीज़ पर, जब तक कि तुम अनुभव नहीं कर लोगे। तो स्वयं का तो अनुभव वहाँ है नहीं, खुद का तो अनुभव है नहीं।
राइट,
एक किताब ले ली उन्होंने जो किसी I mean आदमी ने लिखी थी और उसने लिख दिया इक्कीस रूल law of attraction के। एक और किताब आ गई, उसने लिखा इकतीस rule of law of attraction, एक ने लिख दिया सात रूल ऑफ, और सब पढ़ रहे हैं। बेसिकली हर law of attraction वाला दूसरे को law of attraction सिखा रहा है और परेशानी में खुद है कि मैं कैसे अट्रैक्ट करूं।
राइट
वो जगह जगह नए नए तरीके अपना रहा है जो law of attraction के जस्ट अपोजिट है। तो एक तरह से हम हिंदुस्तानियों के लिए षड्यंत्र रचा रचा जा रहा है। अरे भाई, हमें law of attraction की जरूरत ही नहीं है। हमारे ऋषि मुनियों को पढ़िए आप, अद्वैत सिद्धांत को पढ़िए। अद्वैत सिद्धांत के ऊपर मैं पूरी की पूरी वीडियो बनाने जा रहा हूं एक से डेढ़ घंटे की। जो अद्वैत वेदांत है उसमें तो कुछ भी नहीं करना।
जी।
उसमें यह लिखा है कि आप अपने जितने भी द्वेष हैं, जिनको आप ट्रॉमा कह रहे हैं, जिनको आप पेनफुल मेमोरी कह रहे हैं, जो आपने द्वेष लिए हुए हैं, जो आपकी इंस्टिंक्ट को मार रहे हैं, जो आपकी I mean कर्म, एक कार्मिक कह सकते हैं कि कार्मिक कोड बने हुए हैं आपके नेगेटिव, जो आपकी न्यूरोलॉजी में पड़ी हुई चीज़ें हैं, आप इनको साफ कर लीजिएगा।
कोड कार्मिक कर्म प्रोग्राम,
इसीलिए याद रखिएगा, हमारे I mean वेदांत में तो cleansing is the first I mean part. आप कह रहे हैं कि I am becoming rich, I am becoming rich, अंदर से एक आवाज आ रही है you are not rich. अगर मैं इस समय कहूं I am in Mumbai, बैठा हूं मैं दिल्ली में और मैं बोल रहा हूं I am in Mumbai, I am in Mumbai, I am in Mumbai, अरे भाई ये गलत है।
सच्चाई है।
एकदम से आपका माइंड कह रहा है कि तुम झूठ बोल रहे हो, और सौ बार अगर आपने कह दिया तो आपका माइंड कहेगा तो कि तुम झूठे ही हो, क्योंकि सौ बार में तो आप रेफरेंस ही बना लेते हैं। तो आपको तो लो I mean अगर आपको ये करना भी है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, लेकिन क्या आपने हार्ट का एग्रीमेंट लिया है?
राइट,
क्या ये जो सेंटेंस बोल रहे हो that I am rich और I am healthy और I am I mean magnet of wealth, क्या सचमुच में आप इसे फील कर रहे हो? And feeling is the only learning. अगर ये फीलिंग ही नहीं है तो कोई लर्निंग ही नहीं है आपके पास।
राइट।
फिर आप law of attraction को कहेंगे कि ये धोखा है। बिल्कुल धोखा है, ये आपके लिए धोखा ही होना, क्योंकि धोखा तो तुम अपने आप कर रहे हो।
जी। करेक्ट। आपने अभी बोला जैसे अगर मैं यहाँ पर बैठ के अफर्मेशन कर रहा हूँ that I am becoming rich, it is it won't work because आपका अलाइनमेंट नहीं है, इंटरनल अलाइनमेंट आपका नहीं है। लेकिन वहीं पर कुछ लोग आते हैं जो कहते हैं fake it till you make it. तो ये इस चीज़ को कैसे समझें हम?
हाँ, ये बिल्कुल बात ठीक है। Fake it till you make it में आपको सिर्फ वर्ड्स पर ही फेक नहीं करना,
<laughs>
आपको इमेज भी फेक करनी है कि you are becoming rich, then you are, I mean when you are becoming rich, you are sitting with Ambanis, you are sitting with Tatas, you are giving your deals to Modis कि उनके 40 डैम हैं जिनकी आप सफाई करने के लिए तैयार हैं, और ये 20,000 करोड़ का प्रोडक्ट है। और इतनी इमेजेस ही काम नहीं करेंगी, फिर आप अपनी सेल्फ इमेज को पीछे छोड़ कर आइए, जो गांव की है, जो छोटी है, गांव का मतलब है जो छोटी है, उसको बड़ी करिए। यहाँ पर इमेज का आएगा, आपके पास इमोशनल जो विष भरा पड़ा है उसको भी तो खाली करना पड़ेगा। जब आप make it, I mean I fake it till you make it में तो फेक ये भी तो करना पड़ेगा कि आपकी सारी इमोशन खाली हो रही है, आप उस, उस, उस फीलिंग को भी तो आप कहेंगे ना।
राइट, फील करना होगा, राइट
अगर ये फील नहीं करेंगे तो कौन सी मूवी चल जाएगी? आपने एक एक मूवी के अगर शॉर्ट को देखोगे, वहाँ पर 150 एक्स्ट्राज होते हैं और वो नाचते हैं घंटों तक, और एक सेकंड के लिए वो जो हीरो नाचता है उसमें वो ग्रूव में जाता है।
राइट
ग्रूव का मतलब है वो अपनी स्टेट को गेन करता है और एकदम से वो कहता है कट डन। तो हम समझ गए ना, सिर्फ एक सेकंड के इस शॉट के लिए, क्योंकि जब तक ये शॉट नहीं आएगा तब तक वो पब्लिक कह देगी ये तो फेक है।
right
यानी कि जब आप फेक भी कर रहे हो तो आपकी, आपको पता है कॉन्शियसली कि आप फेक कर रहे हो, पर आप इस तरह से ही उसे इमेजिनेशन विजुअलाइजेशन में जा रहे हो कि आपका माइंड नहीं जानता कॉन्शियस, क्योंकि वो तो ये जानता है कि ये रियल चल रहा है। तो याद रखिएगा, आपका सबकॉन्शियस माइंड आपके दी गई इंफॉर्मेशन को रियल मानने को तैयार है, बशर्ते कि उसमें आपने पूरे विजुअल्स डाले हैं, पूरी साउंड डाली और पूरी की पूरी फीलिंग डाली है।
right ग्रेट ग्रेट. तो यहाँ पर एक नेक्स्ट सवाल जो मैं पूछना चाहूँगा आपसे, आपने अभी कहा कि द्वेषों को हमें साफ करना है, यानी इंटरनली हमें अपने इमोशन लेस जो निगेटिव इमोशन है उनको हमें क्लीन करना है। क्या कोई आज की तारीख में ऐसी टेक्निक या टेक्नोलॉजी या कोई ऐसा अभ्यास या प्रोसेस मौजूद है जिसके द्वारा हम अपने पास्ट के ट्रॉमाज हुए या पेनफुल मेमोरीज हुई उनसे हम बाहर आ सकते हैं या उन्हें हम रिलीज कर सकते हैं?
बिल-, बिल्कुल, हमारे पास आज एक मॉडर्न न्यूरो साइंसेज हैं और मॉडर्न न्यूरो साइंसेज में मैं पिछले 33 सालों से एनएलपी दे रहा हूँ, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, उसके साथ न्यूरोप्लास्टिसिटी है और उसमें भी फंक्शनल न्यूरोप्लास्टिसिटी है जिसको मैं 5 सालों से स्टडी करके अब लोगों को दे रहा हूँ।
जी।
और एनएलपी के साथ मैंने नया वर्जन तैयार कर दिया एनएलपी 2.0।
उसी में उसी में ही है frontal lobe activation.
जी।
Frontal lobe activation के साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि कई बार आपके द्वेषा आपकी टेम्पोरल लोब में भरे होते हैं, जो कानों के पास लोब होती हैं, यहाँ पर हमारी साउंड भरी होती है, और ये द्वेष कई बार इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि हमें इन आवाज़ों को झेलना मुश्किल हो जाता है।
जी।
इसीलिए लोगों को टिनाइटिस हो जाती है। टिनाइटिस का मतलब है कि रात भर वो सो ही नहीं पाते, इतनी बुरी तरह से आवाज़ आती है।
राइट। कान बजते रहते हैं, हाँ जी।
वो कुछ बीमारी नहीं है, वो आपके सिर्फ साउंड भरी पड़ी है।
हम्म।
तो आपको फ्रंटल लोब और टेम्पोरल लोब को खाली करना आना चाहिए। ये भी एनएलपी का ही पार्ट है, ठीक है ना।
जी।
उसके अलावा आपके हार्ट की इमोशन है, जो द्वेष भरे पड़े हैं माइंड की में से, वो द्वेष धीरे धीरे इमोशन में बदल जाते हैं और वो आपके हार्ट में पड़े होते हैं। अब आपको हार्ट को अगर एग्री करवाना है किसी भी चीज़ के लिए तो आपको इन इमोशंस को धोना होगा। और इन इमोशंस में जो आपकी इमोशन को मार रहे हैं, आपके हार्ट को चार इमोशन चाहिए law of attraction के लिए। जो पॉजिटिव इमोशन है वो भी मैं बता देता हूँ।
जी।
पहली है लव और एंड कंपैशन, करुणा और स्नेह। अगर हम अपने हिंदी भाषा में भी देखें तो करुणा और स्नेह हमेशा बहुत बड़ी वो मानी जाती है हमारी इमोशन।
जी।
दूसरा है आभार यानी कि ग्रेटिट्यूड।
राइट।
तीसरा है अबंडेंस, कि हम अधिकता में जिएं, ठीक है ना। हमारे लिए सूरज कल भी निकलेगा, अधिकता का ही पार्ट है। हमारे लिए पानी मीठा रहेगा, हमारे लिए हवा तेज चलती रहेगी, कल भी ताज़ा रहेगी, कल भी कल भी हमारे लिए पृथ्वी घूमेगी, ठीक है ना। कल भी हमारे लिए पानी अवेलेबल होगा, आकाश अवेलेबल होगा। और लास्ट है वो है हमारा एक तरह से ग्रेटिट्यूड, फॉरगिवनेस। आभार तो दूसरा हो गया। तो पहला है हमारा लव, दूसरा है ग्रेटिट्यूड, तीसरा है अबंडेंस और चौथा है हमारा फॉरगिवनेस।
अवेयरनेस, फॉरगिवनेस।
ये हमारी चार चीज़ें हैं। जब हम इनको प्रैक्टिस करते हैं तो अगर हमारे पास रंजिश भरी पड़ी है किसी के लिए, बचपन में मान लेते हैं मेरे साथ कुछ गलत हुआ है, तो वो रंजिश तो यहाँ पड़ी है ना।
राइट।
तो रंजिश जब तक नहीं निकलेगी तब तक तो फॉरगिव आई मीन तब तक तो कोई अबंडेंस नहीं आएगी, क्योंकि रंजिश वाला आदमी फॉर अबंडेंस में कैसे जिएगा। तो यूँ समझिए कि एक बर्तन में अगर कीचड़ है, ठीक है ना, वो दो किलो कीचड़ है, बर्तन बहुत बड़ा, लेकिन मैं जैसे ही उसमें दस लीटर दूध डालूंगा वो दूध नहीं रहेगा डलकर, वो कीचड़ बन चुका है, यानी कि अब सारी की आइडेंटिटी कीचड़ की है।
कीचड़ ही हो जाएगा।
तो अगर मैं यहाँ पर कोई ऐसी गोबर लिए घूम रहा हूँ या काल कलटर या आप कह सकते हैं कि गलत चीज़ लिए घूम रहा हूँ, और अब आप मुझे कह रहे हैं कि अबंडेंस की फीलिंग डाल दो, वो अबंडेंस नहीं रहेगी। ये चीज़ समझने की ज़रूरत है एक आम आदमी को।
आई थिंक लेकिन सबसे ज़्यादा तो यही डाल रहे हैं आज की तारीख में, कोई ये नहीं खाली नहीं करवा रहे, वो पुट इन करते जा रहे हैं।
भाई ये वो खाली कुछ नहीं कर रहे हैं, खाली नहीं कर रहे हैं, बस पुट इन करते जा रहे हैं और वो अप, अपनी आइडेंटिटी बदलता जा रहा है। और कमाल की बात यह है कि
राइट।
हमें यह समझना होगा कि एक बाल्टी गंगा जल में एक कीचड़, एक लोटा कीचड़ डाल दो, वो बेकार हो गया।
राइट।
लेकिन एक बाल्टी I mean कीचड़ में आप कितना भी गंगा जल डाल लो, वो ठीक नहीं होगा। ये हमारी नेचर है। इसलिए हमें निगेटिव जितने भी हैं चीज़ें, वो हमारे द्वेषाज हैं, उन्हें खाली करना होगा। सबसे बड़ा इसीलिए उस पार्ट को जिसको हम पास्ट कहते हैं हिंदी में, उसे भूतकाल बोला गया।
राइट, हिंदी में।
काल का भूत यानी कि घोस्ट ऑफ द टाइम, समय का जो भूत है वो आपके सर पर चढ़ा हुआ है, वो आपको आगे जाने देगा?
आई थिंक वो बेताल की तरह बैठा हुआ है कमर पर, जो हर बार पीछे लेके जा रहा है,
बस वो बेताल की तरह बैठा हुआ और आपसे सवाल पूछ रहा है और आपको गाइड कर रहा है और आप कह रहे हैं कि नहीं मुझे तो मजा आ रहा है, मजा कुछ नहीं आ रहा। इसलिए law of attraction को समझने से पहले मैं ये कह रहा हूँ, law of attraction तो हमारा नेचुरल है, टेलीपैथी नेचुरल है, टेलीकिनेसिस नेचुरल है, हमें फीलिंग का आना नेचुरल है, हमें समय से पहले किसी चीज़ का पता लगना नेचुरल है। लेकिन गड़बड़ ये होगी कि उस नेचुरलिटी को हमारी द्वेषाज ने बर्बाद कर दिया, जिसे आप एनएलपी से ठीक कर सकते हैं।
बर्बाद कर दिया। तो सर्वप्रथम अगर आप law of attraction के लिए काम करना चाहते हैं तो आपको अपने अंदर के जो कीचड़ हैं या द्वेषाज हैं पहले उन्हें साफ करना होगा। और आई थिंक ये प्रोसेस कंटिन्यूस रहेगी, आपको लगातार ये करना होगा, प्रतिदिन आई थिंक करना होगा, बिकॉज एवरी डे आपको कहीं ना कहीं से स्ट्रेस आ रहा है, एंग्जाइटी आ रही है।
बिल्कुल।
पास्ट का तो आपने कर लिया, प्रेजेंट में तो आ ही रहे हैं आई थिंक।
बिल्कुल, आप यूँ समझिए कि आपकी बॉडी एक उस मकान की तरह है जिसमें एक भी दिन अगर झाड़ू नहीं लगी तो आपको मिट्टी दिखाई देगी।
वाह,
आप कितना बड़ा शहर है हमारा दिल्ली, या कोई सा भी शहर ले लीजिएगा, सिर्फ एक दिन सरकारी आई मीन जो सफाई कर्मचारी अगर काम नहीं करते तो हमने कुछ साल पहले देख लिया था क्या हाल होता है दिल्ली का, ठीक है ना।
गंदगी हो जाएगी, बहुत गंदगी।
एक दिन तो आप खुद सोचिए कि दिन भर आप गार्बेज ले रहे हैं दोस्तों से, लोगों से, दुनिया क्रूअल है, गानों से, मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया, ठीक है ना। आ, आप अखबारों से, न्यूज़पेपर से, इधर उधर की यूट्यूब से हमें अनलिमिटेड बेकार के जनरलाइज्ड रैंडम ओपिनियन लोगों की मिलती जा रही है। और आप शाम को कह रहे हैं कि I am okay, you are not okay sir. आपका न्यूरोप्लास्टिसिटी का एक रूल है कि हर एक थॉट आपके ब्रेन के स्ट्रक्चर को बदल रहा है। यानी कि जब से हम ये पॉडकास्ट कर रहे हैं, your mind is not the same, your brain is not the same, your brain has taken the new shape.
Okay,
सोचिए कि अगर यहाँ पर नेगेटिव इवेंट चलती रहती इतनी देर में तो कितनी हमारी शेप बदल चुकी होती। दूसरी बात, हमारी बॉडी की बायोलॉजी हर थॉट के साथ बदल जाती है।
डेफिनेटली
Your thought becomes hormone, immediately it comes in your mind. तो यानी कि आपकी बॉडी की भी शेप बदलती जा रही है।
जैसे आपका हार्मोन बदलता है, आपकी सेल अपनी एक्टिविटी को बदल जाती है। यानी कि every thought is changing even your body at the deepest level also. तो law of attraction को पूरी तरह से करने के लिए आप बॉडी को भी, माइंड को भी, हार्ट लेवल को भी, गट लेवल को भी पहले क्लीन करिए, नहीं तो आप इस एक अपने ही खिलाफ एक षड्यंत्र षड्यंत्र रच रहे हैं, ये कहते हुए कि मैंने फलां का कोर्स कर लिया, मैंने फलां का कोर्स कर लिया। एक कोर्स कर लो कि आप अपने इस गंगा जी में जो कीचड़ आ रहा है गंगोत्री से, मेटाफोरिकली, सिंबॉलिकली, भैया उसे साफ कर लो। गंगा जी में यहाँ पर जाल लगाने से कुछ नहीं होगा, आपको गंगोत्री के कीचड़ को साफ करना होगा, नहीं तो आप कितना भी जाल लगा लें वो गंदा ही रहेगा।
राइट,
आप जब तक माइंड से और हार्ट से क्लियर नहीं होंगे तब तक आप न तो टेलीपैथी कर पाएंगे, ना ही किसी अच्छी इंफॉर्मेशन को यूनिवर्स से ले पाएंगे।
ग्रेट. I think अगर ये जो द्वेष की हम बात करते हैं तो बहुत लोग होते हैं कहते हैं सर पॉजिटिव तो मैंने अट्रैक्ट नहीं करा, नेगेटिव बहुत जल्दी कर लेता हूँ। तो क्या उसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि जो हम पहले से ही भरे हुए हैं, वो गार्बेज जो भरा हुआ है, इसी की वजह से, और पॉजिटिव तो हम करने की कोशिश कर रहे हैं अफर्मेशन करके, थोड़ा विजुअलाइजेशन करके, तो क्या यही द्वेषाज हैं जो हमें नेगेटिवली जल्दी अट्रैक्ट करवा देते हैं?
एग्जैक्टली, आप ये समझिए कि आपकी जितनी भी बिल्डिंग है, ठीक है ना, वो एक ऐसे सीमेंट से चीनी जा चुकी है जिस जो सीमेंट निगेटिविटी का था, वही foundation में पड़ा है।
Okay,
बचपन से आपकी सेल्फ इमेज को मारा गया इस यूनिवर्स I mean society के द्वारा, बचपन से आपकी जनरलाइज्ड रैंडम ओपिनियन से माइंड को भरा गया है। अब आप ये कह रहे हो कि सर वो तो कमज़ोर सी है दीवार, तो इसके ऊपर जो मैं प्लास्टर बड़े अच्छे वो कर देता हूँ, तो प्लास्टर बढ़िया कर रहे हो, पीओपी बहुत बढ़िया लगा रहे हो।
राइट,
पीओपी के लिए आप कह रहे जी मैंने तीन लाख रुपए का एक कोर्स खरीद लिया, ठीक है ना, एक मैंने पाँच दिन की वर्कशॉप अमेरिका में जाके कर ली। भैया कुछ भी कर लो, आपकी जो अंदर से दीवार है वो ख़राब हुई पड़ी है। आप क्या कर रहे हैं कि आप कॉस्मेटिक चेंजेस को करके ये कह रहे हैं कि मैं law of attraction को एंजॉय करना सीख रहा हूँ। भैया इस दीवार को तुम दोबारा चिन सकते हो। अच्छी बात यह है कि इसे डिसमेंटल करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने माइंड में जाकर उन द्वेषाज को ढूंढ सकते हो जो आपके कार्मिक लाइन पर पड़े हुए हैं।
ग्रेट,
जैसे ही आप इसको कर लेंगे आप पार हो जाएंगे, नहीं तो कितना ही प्लास्टर लगाते रहो, इस घर में आप रहने लायक नहीं हैं, क्योंकि ये खतरे से भरी हुई है।
ग्रेट. I think यही वो दीवार है जिससे हमने पॉडकास्ट स्टार्ट करा था कि आपकी पात्रता क्या है, और I think हम कहीं ना कहीं उसी एंड पे आ चुके हैं कि ये जो दीवार
एग्जैक्टली ये पात्रता है कि आप बेकार के द्वेषाज को खाली करें, तभी आप अच्छे चीज़ों को अट्रैक्ट करने के लिए या अमृत को अमृत बनाए रखने के लिए उस पात्र में से कीचड़ को निकालिए।
खाली करें,
यही आपकी पात्रता है।
निकालिए और ये डेली का। Great great, thank you sir, आपने हमारे सवालों का जवाब दिया। और दोस्तों अगर आपका भी कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।